Welcome Amar sir YouTube channel, इस पर आप सबों का स्वागत है। Amar Sir ऐप पर जो live class, paid live class शुरू हो रहा है, उसी के संबंध में जानकारी देने के लिए है। मुझे आज थोड़ा अलग तरह का फीलिंग आ रहा है। आज तक मैंने ऐसे वीडियो नहीं बनाए, लेकिन ये वीडियो बनाने का कारण है। मैं ये भी एक्सप्लेन करूंगा इस वीडियो में कि ये पेड बैच, पेड क्लास, इसके बिना भी आप पास कर सकते हैं यूट्यूब चैनल के सहारे। और इस ऐप पर भी इतनी सारी चीज़ें हैं जिसकी मदद से आप बिना पेड बैच के भी पास कर सकते हैं। मैं रियल में आज इसके डिफरेंट एस्पेक्ट पर बात करूंगा, हर तरह के स्टूडेंट के लिए, चाहे वो पेड बैच लेना चाहते हों, चाहे वो नहीं ले सकते हैं, दोनों ही स्थितियों में सबों को बहुत फ़ायदा होगा। एक एक करके मैं बात करता हूँ, ठीक है। सबसे पहली बात यह है कि जो पेड बैच को लेकर के ये वीडियो है, उसका कारण क्या है। असल में नए ऐप पर Amar Sir Maths दिखता है, जिसमें आप देखेंगे ये सिंबल है, Amar Sir Maths दिखता है। पिछले तीन दिनों में लगभग 4000 स्टूडेंट्स रजिस्टर किए और उनका डाउनलोड हुआ। इतनी बड़ी संख्या में स्टूडेंट्स ने उसको डाउनलोड किया है ऐप को, और उनकी क्वेरीज इतनी ज़्यादा है कि उसको हैंडल करने में दिक्कत हो रही है। तो यही तय हुआ कि मैं एक वीडियो के माध्यम से उनको पूरी जानकारी दे दूं, और यही रीज़न है ये वीडियो बनाने का। लेकिन इस वीडियो के अवसर पर मैं सारे स्टूडेंट्स को क्यों न लूं, मैं उनके बारे में बात क्यों न करूं। हर तरह के स्टूडेंट जिस कंडीशन में हैं उन सबों को भी एक मार्गदर्शन क्यों न दूं। तो सबसे पहले मैं इस पेड बैच के बारे में बता देता हूं। पेड बैच दो लॉन्च हुए हैं SBI clerk 2021 के लिए, एक वीडियो कोर्स, दूसरा लाइव कोर्स। वीडियो कोर्स भी बहुत अच्छा है, उसमें सिलसिलेवार सारे चैप्टर्स के arranged, edited, sound edited videos हैं। हर चैप्टर का बाइलैंग्वेज पीडीएफ है। इसके बाद चैप्टर वाइज जो वीडियोस हैं उनके जो क्वेश्चंस हैं उसको भी हिंदी और इंग्लिश दोनों में करने का काम जारी है।
वो भी धीरे धीरे तुरंत आपको मिल जाएगा। तो वो वीडियो कोर्स बहुत शानदार है। लेकिन आप जानते हैं कि स्टूडेंट्स लाइव इंटरेक्शन करना चाहते हैं, तो इसीलिए थर्ड मई से एक live course SBI clerk pre cum main 2021 शुरू किया जा रहा है। इसमें वो पूरा वीडियो कोर्स फ्री रहेगा, अटैच्ड रहेगा। उसके साथ हर चैप्टर का लाइव क्लास होगा, यानी एक तरह से पूरा कोर्स फिर से पढ़ाया जाएगा उन वीडियोस के साथ साथ। तो वो पूरा वीडियो कोर्स इसके साथ फ्री है। प्राइस में बस थोड़ा सा अंतर है, करीब 1500, 1499 वीडियो कोर्स है और जो लाइव कोर्स है वो करीब 2199 ये है। इसमें जो चैप्टर वाइज टेस्ट सीरीज की बात मैं करता आ रहा हूँ वो इन दोनों कोर्स के साथ फ्री है। ये थर्ड मई से शुरू हो रहा है। बाकी सारी चीज़ें जो ऐप पर अवेलेबल हैं वो तो अवेलेबल हैं ही। तो इस ऐप को डाउनलोड करके इस कोर्स में जो पेड बैच करना चाहते हैं, क्योंकि स्टूडेंट चाहते हैं कि संगठित वे में उनको चैप्टर्स को पढ़ाया जाए और थोड़ा कम समय में कैसे उनको सक्सेस मिले, तो ये लाइव कोर्स बहुत फ़ायदेमंद है। ये मुझे उनको जानकारी देनी थी। लेकिन मैंने पहले ही कहा, आज के वीडियो का मकसद ज़रूर है कि पेड कोर्स के बारे में सारी जानकारी दे दी जाए, लेकिन मैं अपने सारे स्टूडेंट्स, क्योंकि ये वीडियो यूट्यूब पर है, अपने सारे यूट्यूब स्टूडेंट्स, फॉलोअर्स, सब्सक्राइबर्स, इनको संबोधित कर रहा हूँ। दोनों में अंतर क्या है? ऐप तो अभी लॉन्च हुआ है, लेकिन स्टूडेंट को सक्सेस तो पहले से मिलता रहा है। मेरे यूट्यूब वीडियोस के सहारे हजारों की संख्या में स्टूडेंट्स क्वालिफाई किए हैं। इसलिए यूट्यूब वीडियोस अगर आप कंसंट्रेट करके पढ़, पढ़ते हैं, देखते हैं, और यूट्यूब पर जो लाइव क्लासेस और निरंतर दूसरे वीडियोस और मार्गदर्शन वीडियोस विजन एंड प्लानिंग के अंतर्गत दिए जा रहे हैं, ये सभी आपको पास कराने में सक्षम हैं। कहीं भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। मैं एक बार फिर इस वीडियो के माध्यम से अपने सारे स्टूडेंट्स को कहना चाहता हूँ, एक पहलू है, हमारा जो ऐप है Amar Sir Maths Dikhta Hai, इसमें इसमें बहुत सारे फ्री फीचर्स भी हैं, वो धीरे धीरे अपडेट भी हो रहे हैं। तो यूट्यूब वीडियोस के माध्यम से प्रिपरेशन करने वाले स्टूडेंट्स जो पेड बैच नहीं लेते हैं वो भी इसको डाउनलोड करें और इसमें रोज़ नए नए फीचर्स दिए जाएंगे। कुछ दिनों में ई बुक भी आ जाएगा, क्विज चलेंगे रोज़ फ्री में भी, जो क्विज के रूप में चैप्टर का टेस्ट ये भी चलता रहेगा, ये सब कुछ चलता रहेगा। अब आप सोचते होंगे कि और भी चीज़ें फ्री क्यों नहीं हैं, तो देखिए मैं बताता हूँ। ये जो नया ऐप बना है Amar Sir Maths Dikhta Hai, ये जिनके साथ मिलकर के बना है, जिन्होंने बनाया है, जो टेक्निकल टीम है, ये एग्रीमेंट बहुत ज़बरदस्त है। अब एग्रीमेंट की हर बात तो मैं आपको नहीं बता सकता, लेकिन जो उपयोगी है वो बताऊंगा। मुझे यूट्यूब पर काम करने के लिए जो भी मदद की ज़रूरत होगी पूरी टीम उन्होंने लगा दी है। और आप देख रहे हैं कि यूट्यूब पर लाइव क्लासेस की जो मैं सीरीज़ फ्री में शुरू कर रहा हूँ, वीडियोस दे रहा हूँ, वो बहुत रेगुलर है, जबकि मैं एक एक महीने तक वीडियो नहीं दे पाता था पहले। तो उन्होंने जो सपोर्ट मुझे मुहैया किया है, इतने लोगों की इतनी बड़ी टीम लगाई है, उसके कारण यूट्यूब पर फ्री में उन स्टूडेंट्स के लिए जो देश के सुदूर क्षेत्रों में रहते हैं, मैं बहुत काम कर सकता हूं, कर रहा हूं। इसलिए ये जो पार्टनरशिप है, ये जो गठबंधन है, ये सारे स्टूडेंट्स के लिए जो इकोनॉमिकली पुअर हैं उनके लिए बहुत बहुत फ़ायदेमंद है। फ़ायदेमंद आगे भी साबित होने जा रहा है। नए नए प्रोजेक्ट्स इस पर आते चले जाएंगे। अब इतनी बड़ी टीम है, इतना बड़ा एक्सपेंडिचर है, तो पेड बैचेस तो लॉन्च होंगे ना। और पेड बैचेस अगर हम लॉन्च ना भी करें तो पूरे देश में पेड बैचेस तो चल ही रहे हैं। स्टूडेंट्स पेड बैचेस चाहते ही हैं। पेड बैचेस और जो दूसरे क्लासेस होते हैं उसमें डिफरेंस क्या है मैं बताना चाहता हूँ। इसको मैं बार-बार क्लास में भी कहता हूँ। यूट्यूब पर लाइव क्लास लेता हूँ और पेड बैच में भी लाइव क्लास लेता हूँ। ध्यान दीजिएगा जरा, इस बात पर ध्यान दीजिएगा।
जब यूट्यूब पर लाइव क्लास लेता हूं तो स्टूडेंट डिमांड करते हैं अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन। वो कॉन्सेप्ट सुनना ही नहीं चाहते। मुझे रोकना पड़ता है, भाई न्यू स्टूडेंट्स हैं, उनको भी लेकर के चलना है, थोड़ा कॉन्सेप्ट समझाने दीजिए, नहीं तो उनको समझ में कैसे आएगा। और लाइव क्लास में हर स्टूडेंट सिर्फ ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन करना चाहता है। ये आप फील कर रहे होंगे ना, रोज़ मैं लाइव क्लास लेता हूँ, रोज़ आप कमेंट देखते होंगे। लेकिन आप जानते हैं फॉर्मूले से पढ़ाने का मेरा तरीका नहीं है। फॉर्मूला अगर होता तो मैं एक बार बोल देता, बोर्ड पर लिख देता, लीजिए भाई फॉर्मूले से बना लीजिए, और एक घंटे में मैं बारह पंद्रह क्वेश्चन सॉल्व करता हूँ। ट्वेल्व टू फिफ्टीन लाइव क्लास में ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन सॉल्व करता। क्या होगा सिर्फ क्वेश्चन सॉल्व करके? कॉन्सेप्ट वहां लोग अस्थिर से सुनना ही नहीं चाहते, पेशेंस ही नहीं होता। सबों में नहीं, पेशेंस होता है और स्टूडेंट सुनते हैं, लेकिन एक बड़ा भाग ऐसा है जो डिस्टर्ब करता है, कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन नहीं करने देता। आपने मेरे वीडियोस देखे होंगे, जो पेड बैचेज होते हैं उसमें जो स्टूडेंट्स हैं, मैं उनसे कह रहा हूं, बोले ये बात सही है कि नहीं। जो पेड बैचेज होते हैं वो तो क्लास है, उन्होंने तो एडमिशन ले लिया है, अब तो उनको पढ़ना है। तो आप जानते हैं मैं एवरेज शुरू करता हूं तो आधे घंटे तक एवरेज के डेफिनेशन ही बोलता रहता हूं, बोलता रहता हूं, बोलता रहता हूं। अगर एच सी एफ एल सी एम शुरू होता है तो पहला क्लास एक घंटे तक मैं सिर्फ लेक्चर देता हूं। बड़ा इंपॉर्टेंट है। एच सी एफ एल सी एम में एक घंटे तक आप वीडियो भी देखेंगे यूट्यूब पर जो है, जिसमें लगभग 50 मिनट्स का वो कंसेप्ट वीडियो है जिसमें मैंने सिर्फ एक्सप्लेन किया है। अब आप सोचिए कि एक स्टूडेंट H C F L C M class six से पढ़ता है और खूब कॉपी पर बनाता है, और मैं एक घंटे तक लेक्चर देता हूं, लेकिन जब वो समझ में आ जाता है तो बस आंसर दिखता है, पेन और पेपर की जरूरत तक नहीं होती। यही अंतर है जो पेड क्लासेस होते हैं उसमें और, और जो फ्री क्लासेस होते हैं उसमें। फ्री क्लासेस में स्टूडेंट्स रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ नहीं आते, सीरियसनेस के कारण नहीं आते, सभी नहीं, एक क्लास जो डिस्टर्ब भी करते हैं। ये दोनों में बेसिक डिफरेंस है। और मैं एक टॉपिक पर मैं बताता हूं, हर चीज तो इसको ध्यान में रख करके होता है कि कैसे सक्सेसफुल होगा। अगर मैं परसेंटेज का क्लास लूं तो पेड बैच में मैं चार क्लास लूंगा लगातार, first day, second day, third day, fourth day, उसके कंसेप्ट, मतलब वहां कोई दबाव नहीं है।
वहां ऐसा नहीं है कि कोई छोड़ के भाग जाएगा, पढ़ेगा, पढ़ने के लिए ही स्टूडेंट आए हैं। तो खूब एक्सप्लेन करता हूं, खूब प्रैक्टिस क्वेश्चंस कराता हूं। लेकिन मुझे आप बताइए, यूट्यूब पर जब कोई व्यक्ति पढ़ाता है तो वो क्या चाहता है कि यूट्यूब पर अधिक से अधिक व्यूज़ हो, फायदा हो, व्यूज़ हो। लेकिन अगर फर्स्ट डे मैं परसेंटेज का सिर्फ कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन करूं तो थोड़ी देर में जितने स्टूडेंट्स होंगे आधे हो जाएंगे, और दूसरे दिन फिर जब पार्ट टू बोलूंगा, पार्ट थ्री बोलूंगा, पार्ट फोर बोलूंगा तो इंटरेस्ट ही खत्म हो जाएगा। मतलब यूट्यूब पर जो लाइव क्लासेस होते हैं उसमें जो ऑडियंस होता है, जो स्टूडेंट्स होते हैं, वो क्या चाहते हैं? एक्सेप्शनल क्वेश्चन। वाह, ये वाला क्वेश्चन बहुत बढ़िया। उनको हर क्वेश्चन में एक्सेप्शन चाहिए। अरे हर क्वेश्चन में एक्सेप्शन चाहिए, लेकिन उस एक्सेप्शनल क्वेश्चन के लिए एक सीढ़ी होती है, एक ऑर्डर होता है। मेरे सीट का ऑर्डर है। मैं चाहे ऑफलाइन क्लास लूं जमशेदपुर में, चाहे पेड बैच में क्लास लूं, इन दोनों का जो यूट्यूब पर लाइव क्लासेस होते हैं उनके साथ, वीडियो में तो मैं मानता नहीं, वीडियो में तो कंसेप्ट वीडियो है तो मैं कंसेप्ट वीडियो ही दूंगा, और वो पॉपुलर भी काफ़ी हुआ है। ये बेसिक डिफरेंस है, ये बेसिक डिफरेंस है कि सीट में मैं कंसेप्ट एक्सप्लेन करता हूं और उसके बाद एक एक करके क्वेश्चन आगे बढ़ता हूं। करीब करीब 12-15 नंबर क्वेश्चन तक जाते जाते कब टफ क्वेश्चन में घुस जाते हैं पता तक नहीं चलता। वो पूरा चैप्टर दिमाग में बैठ जाता है। यही संगठित रूप से क्लास करने का मायने है और यही पेड बैचेस, पेड बैचेस मतलब संगठित बैच, जहां पर सीरियस होकर के स्टूडेंट आए, जो लोग पैसे खर्च करते हैं उनको पता होता है कि मुझे पढ़ना है और वो उस रूप में आते हैं। यूट्यूब में हर तरह का स्टूडेंट आता है। मैं यूट्यूब की कमियां नहीं गिना रहा, मैं बार-बार कह रहा हूं कि मैं दोनों की तुलना करके दोनों की बात बता रहा हूं। यूट्यूब पर लाइव क्लासेस चलते रहेंगे, जोर शोर से चलेंगे। यूट्यूब पर एक बड़ी संख्या में स्टूडेंट उस तरह के हैं जैसे पेड कोर्सेस में होते हैं। कुछ स्टूडेंट्स का क्लास है जो उस तरह का नेचर रखता है, जो, जो थोड़े तेज होते हैं, बहुत दिनों से प्रिपरेशन कर रहे होते हैं, वो चाहते हैं सिर्फ उन्हें कुछ एक्सेप्शनल क्वेश्चन मिले। यूट्यूब वीडियोस का क्या महत्व है? अब जिनके पास पैसे नहीं हैं वो क्या पास नहीं करेंगे? क्यों नहीं करेंगे? मैं बताता हूं, ये दूसरा एस्पेक्ट है। मैं डिमोरलाइज करने के लिए वीडियो नहीं बना रहा।
मेरे वो स्टूडेंट जो इकोनॉमिकली सक्षम नहीं है, ये समझ लें कि इसी चीज़ को ध्यान में रख करके, इसी चीज़ को ध्यान में रख करके कि यूट्यूब पर लोग संगठित होकर के धैर्य के साथ सुनना नहीं चाहते, तो मैंने मैंने ऐप पर एक फ्री कोर्स भी लॉन्च किया है जो एक मई से ऑन हो जाएगा, फर्स्ट मई से। उसमें क्या है? उसमें जो फ्री कोर्स है उसमें हर चैप्टर का कॉन्सेप्ट वीडियो है, कॉन्सेप्ट वीडियो है। कम से कम Amar Sir app math दिखता है पर वो स्टूडेंट्स यूट्यूब के जो पैसा खर्च करने की स्थिति में नहीं है, आके कॉन्सेप्ट वीडियो तो देखिए और एप्लीकेशन भी देख लीजिए। उसके बाद उनकी वो कमी पूरी हो जाएगी जो मैं बता रहा था यूट्यूब वीडियोस को देखते समय, यूट्यूब लाइव क्लास करते समय जो दिक्कतें आती हैं, उसका समाधान यहाँ है। Amar Sir Maths दिखता है, ये जो न्यू ऐप है इस पर एक फ्री कोर्स हर चैप्टर का अवेलेबल है, ठीक है। इसके अलावा यूट्यूब पर जो वीडियोस हैं उनको प्लेलिस्ट में जाकर के ऑर्डर में देखिए, कोई भी एग्जाम निकल जाएगा, पास करेंगे। एक और अंतर ये है कि यूट्यूब पर, सुनिए बहुत इंपॉर्टेंट बात, यूट्यूब पर जो पिछले पाँच छः महीनों से मेरे वीडियोस को लगातार देख रहे होंगे उनको किसी तरह के किसी पेड क्लास की ज़रूरत नहीं है। लेकिन जब नया स्टूडेंट शुरू करता है तो उसको संगठित रूप से, सिस्टमेटिक, थोड़ा कम ऐसे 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 पढ़ाया जाए कि वो कम समय में, दो महीने में पास कर जाए। तो ऐसे स्टूडेंट के लिए ये जो पेड बैचेज होते हैं रियल में उनके लिए बहुत फ़ायदेमंद होते हैं और दूसरे स्टूडेंट्स के लिए भी। मुझे उम्मीद है कि ये जो वीडियो है इसमें सारी स्थिति स्पष्ट हो गई होगी। पेड बैच के बारे में बताना इसलिए ज़रूरी रहा क्योंकि लगभग चार हज़ार स्टूडेंट कुछ ही दिनों में, तीन दिनों के अंदर उसमें इनरोल हुए हैं, मतलब रजिस्टर हुए हैं और वो बार-बार क्वेरी कर रहे हैं, तो उनको संगठित रूप से वीडियो के माध्यम से बता देना ज़्यादा ज़रूरी था और उन स्टूडेंट्स को भी बताना ज़रूरी था जो इकोनॉमिकली सक्षम नहीं हैं, उनको भी कि आपके पास पैसे नहीं हैं तो क्या हुआ, आसानी से आप पास कर सकते हैं। आपको इस वर्ष सफलता मिले इन शुभकामनाओं के साथ। Thank you.